खंबा घनी mharo Rajasthan परिवार पे आप सबका घणो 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 अभिनंदन, बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो सारे M R P Ns? I hope मजा में होंगे। और अभी तक हमने प्रतिबद्ध सीरीज में क्या किए हैं, राजस्थान की नदियां, राजस्थान के खनिज, और आज से क्या शुरू करने वाले हैं। मैंने कहा था खनिज कर करके शायद से बोर हो गए हो, थोड़े व्यूज कम हो गए थे हमारे, ठीक है। तो आज हम नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, राजस्थान के फोक सॉन्ग्स। फोक सॉन्ग्स का मतलब क्या है? राजस्थान के लोकगीत। Hindi Medium वाले बच्चों को परेशान होने की जरूरत नहीं, उन्हें तो लिख लिख के पढ़ा रही हूँ अपने हाथ से, ठीक है। तो आपको स्पेशल प्रिविलेज है, Hindi Medium वाले बच्चों को स्पेशल प्रिविलेज है, लोकगीत ऑफ राजस्थान, ठीक है। हाँ, और आप सभी बताइए कौन कौन कहाँ से बिलोंग करता है, राजस्थान के कौन से कोने, कौन से गांव, कौन सी तहसील से ये वीडियो देखा जा रहा है, तो प्लीज़ कमेंट में मेंशन कीजिएगा, ठीक है। मुझे बहुत ज़्यादा होता है कि mharo Rajasthan जो है ना हर दूर दराज के कोने तक पहुंचना चाहिए, चाहे बांसवाड़ा हो, जैसलमेर हो, ठीक है, भरतपुर हो, या फिर अपना पाली वाला एरिया हो, ठीक है, मेवाड़ वाला एरिया हो, हर जगह पर कोने कोने तक पहुंचना चाहिए। तो हम करने वाले हैं राजस्थान के लोकगीत। तो मेरी गिटर पिटर सुनने के लिए तो आ ही गए हो, आ ही गए हो, ठीक है। जो नए मेंबर्स जुड़ रहे हो, एम आर पी एन फैमिली का हिस्सा बने हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, सब्सक्राइब करके घंटी बजा दो, घंटी बजा के ऑल पे क्लिक कर दो ताकि आपका एक भी वीडियो मिस ना हो, सारे नोटिफिकेशंस मिल जाएं, ठीक है। और जो पुराने वाले लर्नर्स है वो क्या करो, इतनी अच्छी स्टोरी सुना रही हूँ ना आज, तो लव स्टोरी की बातें करेंगे, ठीक है। लव स्टोरी आज, खुश हो जाओ, दिल खुश हो जाएगा आपका। सो क्या कर दो जल्दी से मस्त वाला लाइक, मस्त वाला शेयर, ठीक है। हमें हंड्रेड लाइव लर्नर्स चाहिए प्रतिबद्ध सीरीज में, हमारा टारगेट है और इसको हमें अचीव करना ही है। और इन्हीं का राजस्थान के लोकगीत का लाइव टेस्ट होगा आपका, कहाँ पे, अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे। उस टेस्ट का डिस्क्रिप्शन में, उसमें सॉरी टेस्ट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगी, ठीक है। और उसके लिए टेस्ट को ओपन करने के लिए कोड क्या लगाओगे, एम आर पी टेन। mharo Rajasthan परिवार का कोड है, सबको पता ही है, यूनिवर्सल कोड है एम आर पी टेन, ठीक है। तो लव स्टोरी शुरू की जाए, शुरू करते हैं। एक बच्ची है, ठीक है, लड़की है जिसको प्यार हो गया, ठीक है, उसका बॉयफ्रेंड है, बहुत दूर रहता है, बहुत दूर, बॉयफ्रेंड मान लो, हस्बैंड मान लो, कुछ भी मान लो, ठीक है। तो उस लड़की का नाम क्या है, टिया नाम है, ठीक है। क्या नाम है बच्चों, टिया नाम है। वो टिया रहती है इधर, ठीक है, ठीक है। क्या नाम है इसका, तीर कमान भी बना दूं, मुझे ज्यादा तो नहीं आते तीर कमान, सही गलत मुझे नहीं पता, ठीक है। इसका नाम टिया है, आप ये समझ लो, ठीक है। और इसका जो बॉयफ्रेंड है वो बहुत दूर रहता है बेचारा, दूर दराज के कोनों में, ठीक है। इसका क्या नाम है, इसका नाम लव से लवी रख देते हैं। इसका क्या नाम है, और ये भी बहुत प्यार व्यार तो करता ही है, लवी नाम रख देते हैं, ठीक है, ठीक है, ये हुआ, ठीक है। तो इतनी दूर दराज के वो इस कोने में, पूर्वी कोने में, वो राजस्थान के पश्चिमी दूर दराज के कोने में बैठे हुए हैं। तो टिया को याद आई, टिया को याद आई कैसे? अपने बालम की याद आई, जो लवी उसका बालम है उसकी। सपने में सो रही थी, सो रही थी बेचारी, ठीक है। टिया ने सपने में अपने बालम को याद किया, ठीक है। जब आप किसी को याद करते हो, जैसे मैं अपने एमआरपीएंस को हमेशा ही याद करती हूँ, किसी को हिचकी विचकी लगती है तो बताना, ठीक है। हम याद तो करते ही हैं एक दूसरे को, एक एनर्जी है, एक ऑरा है जो यूनिवर्स में घूमता है, है ना। तो इसी तरीके से टिया जब लवी को याद कर रही थी तो लवी पे रिएक्शन तो होना था, एक्शन का रिएक्शन, इसको हिचकी लगी, इसको हिचकी लगी तो इसको भी याद आई फिर टिया की, ये क्या करने लगा, ये इलू इलू करने लगा, ठीक है। तो इस स्टोरी से टिया ने अपने बालम को याद किया, ठीक है, याद किया तो लवी को हिचकी लगी, हिचकी लगी तो वो भी इलू इलू करने लगा। ये सारे इस इस ट्रिक के अंदर, इस लाइन के अंदर वो सारे लोकगीत हैं जो महिलाएं अपने हस्बैंड की, अपने प्रीतम की, जो दूर दराज के इलाकों में रहते हैं, उनकी याद में गाती हैं, ठीक है। इस वाली निमोनिक के अंदर सारे के सारे वही लोकगीत है। कौन कौन से लोकगीत है, आइए याद करते हैं, ठीक है। तो पहला जो है टिया से याद करो सुवटिया। टिया से क्या याद करोगे? सबको पीडीएफ मिलेगी, Hindi Medium वालों को भी। और मैं ना हर बार जो है ये इंक वाली जो राइटिंग है ये डिलीट कर देती हूँ, आज मैं डिलीट नहीं करूंगी, ऐसे कि ऐसे सबको मिलेगी, सारे बच्चों को, इंग्लिश हिंदी वालों को। तो टिया से याद कर लो, गीत का नाम है लोकगीत का सुवटिया। क्या नाम है बच्चों? सुवटिया। आवाज आनी चाहिए, लिखो, टाइप करो कॉमेंट में, ठीक है। याद कब किया? सपने में याद किया। तो सपने से जो लोकगीत बन रहा है उस लोकगीत का नाम है सुपना। क्या नाम है बच्चों? सुपना। सुपना या सुपना, जैसे भी आप लिखना चाहो लिख सकते हो। किसको याद किया? उसने अपने बालम को याद किया। तो बालम को याद किया तो उससे तो फेमस गेस है, हर राजस्थानी के दिल दिल में बसा है मेरा तो फेमस गेस है केसरिया बालम पधारो नी मारे देश, सुना होगा सबने। तो कौन सा लोकगीत है? केसरिया बालम। कौन सा लोकगीत है? केसरिया, केसरिया र आएगा ये, ठीक है, केसरिया बालम। इसको ठीक कर देते हैं, रुको इसको, हाँ इसको ठीक करते हैं, केसरिया बालम, ठीक है। जल्दी से लाइक सब्सक्राइब शेयर जल्दी से कर दो, ठीक है। अब जो है याद आने लगी लवी को, क्या लगी? हिचकी लगी। तो याद से याद कर लो कौन सा लोकगीत बनेगा, हिचकी लोकगीत बनेगा, हिचकी लोकगीत बनेगा। हिचकी लगी किसको है? लवी को लगी है, ठीक है। लवी का मैंने लव लिख दिया यहां से, लवी को हिचकी लगी। तो लवी से याद कर लो कौन सा गाना लोकगीत है? लावणी। कौन सा लोकगीत है बच्चों? लावणी। समझ आ रहा है सबको? I hope सबको आ रहा होगा, ठीक है। और वो जो लवी है ना, इलू इलू, ऐसे इलू इलू नहीं करना, नॉर्मल इलू इलू, उसको आवाज तो जानी चाहिए। वो बैठी भरतपुर में, वो बैठा जैसलमेर के अंदर, तो जोर जोर से इलू इलू करने लगा है, ऐसे नहीं धीरे धीरे, जोर जोर से। तो जोर जोर से इलू करने लगा है, तो जोर से याद करो एक लोकगीत है झोरावा। क्या लोकगीत है बच्चों? झोरावा।
याद हो गया, ठीक है। और जो है इलू इलू करने लगा, तो इलू इलू से लोकगीत याद कर लो, क्योंकि ये पूछे जाते हैं पेपर में कि कौन सा लोकगीत कब गाया जाता है, तो ओल्यू है, ठीक है। इलू इलू से याद कर लो ओल्यू, ओल्यू आपका लोकगीत हो गया, ठीक है। तो ये सारे लोकगीत वो है जो महिला, जो पत्नी अपने पति को या फिर प्रेयसी अपने प्रेमी को याद करके गाती है, ठीक है। इसके अंदर एक चीज आपको याद रखनी है, लवी जो है वो इलू इलू कर रहा था, ठीक है, लव जो है वो इलू इलू कर रहा था, तो लव से याद करो लावनी, इसमें भी लव आ रहा है और लवी का नाम भी लव है, तो लावनी ऐसा लोकगीत है जो कि लड़का गाता है, जो कि प्रेमी गाता है अपनी प्रेमिका की याद में, ठीक है। बाकी सारे महिलाएं गाती हैं, सिर्फ लावनी, इसमें लव आ रहा है ना, याद कर लो लवी गीत गा रहा है, ठीक है, इलू इलू। तो लावनी जो लोकगीत है वो किसके द्वारा गाया जाता है, प्रेमी, पति, उनके द्वारा गाया जाता है अपनी पत्नी की, अपनी प्रेयसी की याद में, ठीक है। इनकी डिटेल्स देखने के लिए तैयार हो, यस और नो? टिया ने सुपने में अपने बालम को याद किया, हिचकी लगी किसको, लवी को, और वो भी जोर से इलू इलू करने लगा। सारे लोकगीत याद तो हो गए हैं, ठीक है, ठीक है। ये मैंने बता दिया कि लवी जो है वो एक लड़का है, ठीक है। तो लावनी जो लोकगीत है वो किसके द्वारा गाया जाएगा, पुरुषों के द्वारा गाया जाएगा, ठीक है, पुरुषों के द्वारा गाया जाएगा। क्लियर है सबको, ठीक है, हो गया ये, ठीक है। बाकी सारे महिलाएं गाती हैं, बाकी सारे शेष जितने लोकगीत हैं लावनी को छोड़कर वो जो है महिलाओं द्वारा गाए जाते हैं, महिलाओं द्वारा गाए जाते हैं, ठीक है। जल्दी से लाइक कर दो, ठीक है, क्योंकि आप लोग लाइक करते हो तो मेरा मोटिवेशन लेवल फिर और और सुपर हाई चला जाता है, किस लेवल पे चला जाता है, स्काई को टच करने लग जाता है, फिर मेरा दिमाग काम करता है मैं क्या क्या करूं। आप लोगों ने बोला तो था कि इसको मारवाड़ी में कराना, मारवाड़ी में लर्न विद ट्रिक्स कराऊंगी, जरूर लेके आऊंगी, मेरे से भी नहीं रहा जा रहा, मैंने करंट अफेयर्स तो स्टार्ट करवा दी, लर्न विद ट्रिक्स भी आएगी सीरीज भाई, ये प्रतिबंध के चलते हुए ना अपना सारा गेम बिगड़ गया है, कोई बात नहीं, सुवटिया सब कर लेंगे हम, ठीक है। आप लोग लाइक सब्सक्राइब शेयर करोगे तो मैं सब कर लूंगी, ठीक है। सुवटिया कौन गाता है, महिला गाती है, ये तो ठीक है। सुवटिया गीत गाती है हमारी भील महिला, भील प्रेयसी जो होती है वो अपने पति की याद में जो कि बहुत दूर रहता है उसके लिए गाती है। भील महिला द्वारा गाया जाने वाला लोकगीत है। क्वेश्चन आएगा भील जो महिला है, भील महिला पुरुष है मिलके कौन से लोकगीत आते हैं, तो दो खास लोकगीत हैं जो मैं आपको कराऊंगी। यहाँ पे पहला याद कर लो सुवटिया, भील महिला द्वारा अपने पति की जो बहुत दूर विदेश में परदेश में रहता है उसकी याद में गाया जाता है। उसके बाद है सुपना, ठीक है। सुपने में क्या हुआ, टिया गा तो रही थी लेकिन सुपना तो सुपना होता है, असली में थोड़ी मिल जाएगा। लवी इतनी दूर जैसलमेर में बैठा है और वो भरतपुर में बैठी है, कैसे बेचारा आए, वो काम के लिए गया हुआ है, ठीक है। तो ये गाना किस चीज के बारे में बताता है, प्रेयसी जो है सुपना ले रही है अपने पति का, अपने प्रेमी का जो बहुत दूर रहता है, किसी दूर दराज के इलाके में रहता है, ठीक है। तो इसके लिए जो सुपने की लाइन्स है वो देख लेते हैं। सूती थी मैं रंग महल में, सूतन में आयो रे जंजाल, ठीक है, सो रही थी, सुपने में जंजाल आयो, सुपने में मारा भंवर ना मिलायो जी, तुम्हारा भंवर जो है उसने मिलने को नहीं दियो, ठीक है, सुपने में मारा भंवर ना मिलायो जी, ये इसके कुछ शब्द है, इसकी कुछ पंक्तियां हैं। उसके बाद केसरिया वालम, केसरिया कौन करते हैं? हमारे राजा महाराजा पुराने जमाने में करा करते जब इतने युद्ध होते थे, केसरिया बालम, ठीक है, तो केसरिया बालम पधारो नी मारे देश, तो ये गाना किनका होगा, ये लोकगीत किसका होगा? ये रजवाड़ी राजपूतों की शान है, ये ये रजवाड़ी लोकगीत है, ठीक है, ये राजपूतों का लोकगीत है, ठीक है, इसे महिलाएं गाती हैं, रानियां महारानियां, ठीक है, अपने पति की याद में, अपने पति की याद में इसको गाया जाता है। हो गया। उसके बाद है हिचकी। हिचकी गाना जो है कौन से क्षेत्र में गाया जाता है, ये याद रखो। हिचकी लगी थी किसको? लवी को। गाती तो ये महिलाएं हैं। ये गाना लोकगीत है बच्चों अलवर मेवात का, अलवर मेवात का, ठीक है। वो जो टिया है वो अलवर मेवात भरतपुर इधर रह रही है। जब लवी ने उसको इलू इलू भेजा तो उसको भी हिचकी लगी। तो ऐसे याद करो ये पूर्वी राजस्थान का है। हिचकी लोकगीत कहाँ का है? पूर्वी राजस्थान का, ठीक है। अब इसकी अंदर देखो, इसकी पंक्तियां देखते हैं। मारा पिया जी बुलाई माने आई हिचकी, मारा पिया जी बुलाई माने आई हिचकी, ठीक है। तो ये लोक गीत है, इसके अच्छे हैं, मस्त है, एकदम मजा आता है, खुशी आती है। ऐसे ऐसे टॉपिक सारे ही हो जाए तो Rajasthan GK खेल नहीं हो जाए, मजा नहीं आ जाए, है ना भाई। अच्छा, और फिर वो हिचकी लगती है उसको, तो वो बेचारा दूर दराज जैसलमेर में बैठा हुआ, यहाँ से वो याद करके हिचकी भेजती है, तो हिचकी गाना हो गया मेवात का, अलवर मेवात का, ठीक है। और वो दूर से इलू इलू करके भेज रहे, लवी जोर जोर से चिल्ला रहा है भाई। तो जैसलमेर जो झोरावा जो गीत है वो कहाँ का है? जैसलमेर का है। झोरावा जो लोकगीत है कहाँ का है? जैसलमेर का है। और इसको कौन गाती है? महिलाएं ही गाती हैं, क्योंकि पुरुषों का तो एक ही किया है हमने, लावणी, ठीक है। जैसलमेर में महिलाओं द्वारा गाया जाता है अपने पति की याद में जो दूर रहता है, ठीक है। उसके बाद है ओल्यू, इलू इलू कर रहा होता है ना वो, तो ओल्यू जो लोकगीत है वो किसी की याद में गाया जाता है, ठीक है। किसकी याद में? अब जो टिया थी, अब वो इतनी याद कर रही है तो घर वालों ने सोचा ऐसे कोई बात बढ़ो, इसकी तो ब्याह करना ही पड़ो, ठीक है, इसका तो ब्याह रचाना ही पड़ो। तो फाइनली उसकी शादी कर दी, ठीक है। तो वो तो खुश हो गया, इलू इलू कर रहा था, ठीक है। लेकिन जब टिया की विदाई हो रही थी ना, तो उसके टिया के मायके वाले भी बोल रहे थे हम भी तुझे बहुत ज्यादा प्यार करते, तो वो सब भी इलू इलू वाला ना समा बंध गया जब उसकी विदाई हो रही थी, ठीक है। तो ओल्यू लोकगीत कब गाया जाता है? जब लड़की की विदाई होती है शादी में। कब गाया जाता है? लड़की की विदाई पर, ठीक है। ओल्यू जो है लोकगीत वो गाया जाता है। लावनी नहीं आया अभी तक, देखते हैं भाई लावनी कहाँ गया, ये रहा लावनी आ गया, ठीक है। तो ओल्यू याद हो गया, कब गाया जाता है? लड़की की विदाई पर, किसी की याद में, तब लोकगीत गाया जाता है। उसके बाद अगला है हमारा लावनी।
ठीक है। लावनी में याद करो कौन गा रहा है, लवी गा रहा है। रवि द्वारा मतलब कि प्रेमिक, प्रेमी द्वारा, पति द्वारा, इनके द्वारा ये गाना गाया जाता है, ये लोकगीत गाया जाता है। तो लावनी में अगर मैं कहूं एक शब्द ढूंढो हिंदी का तो बुलावा ढूंढ लोगे, बुलावा, लावनी बुलावा ढूंढ लोगे भाई, कोई मुश्किल बात तो नहीं है, ठीक है। तो लावनी लोकगीत गाया जाता है जब किसी को बुलाया जाता है, किसी की याद में आप उसको कह रहे हो कि आ जाओ हमसे मिल लो, ठीक है। तो ये जो है हस्बैंड, पति या फिर प्रेमी, पति या फिर प्रेमी लोकगीत गाता है अपनी पत्नी को याद करते हुए या फिर अपनी प्रेयसी को बुलाते हुए, प्रेयसी बोलेंगे या प्रेमिका बोलेंगे, जो भी बोलेंगे भाई, ठीक है, उनको बुलाते हुए गाया जाता है। अब बुलाना एक ये प्रेम है, एक मीराबाई का प्रेम था, भक्ति जो थी भगवान से, ठीक है, इटर्नल दूर बिल्कुल। तो लावनी जो है सिर्फ जो है लवी डबी वाली नहीं है, ठीक है, इलू इलू वाली नहीं है, भक्ति वाली भी है, ठीक है, श्रृंगार रस की भी लावनी है। तो लावनी कई तरह की है, ठीक है। तो लावनी जो है बहुत प्रसिद्ध लावनियां जो आपको मिलेंगी वो श्रृंगार रस की मिलेंगी, ठीक है। भगवान से भी तो प्रेम होता है ना, हमारे यहाँ तो चैतन्य महाप्रभु, मीराबाई, कितने ही उदाहरण मिल जाएंगे, कोई कमी नहीं है। और दूसरी जो है भक्ति, तो लावनियां जो बनी हुई हैं भक्ति पे और श्रृंगार रस पे भी लावनियां बनी हुई हैं। उन लावनियों के नाम क्या है? श्रृंगार रस में मीराबाई ने अपने कान्हा को सजा दिया है, किससे? मोर ध्वज लगा के, तो मोर ध्वज लावनी है, ठीक है। फेमस जो दूसरी लावनी है श्रृंगार रस की और भक्ति की, मोर ध्वज, ठीक है। एक इसमें है भर्तृहरि जी, ठीक है, भर्तृहरि, अगर मैं गलत लिखूं बच्चों तो देख लेना, ठीक है। और एक जो है वो है सेऊ समन, एक आपको याद करना है सेऊ समन। मीराबाई का तो मन लग गया है संपूर्ण रूप से कृष्णा की भक्ति में, तो सेऊ समन याद कर लो, पूरा का पूरा मन लग गया, मोरध्वज और भर्तृहरि, ठीक है। तो आज के लोकगीत कैसे लगे बताओगे तो सही, ठीक है। इसके बाद कल हम करेंगे जो लोकगीत पक्षियों द्वारा, कबूतर जा जा वाले, ठीक है। तो कौन कौन से पक्षी mharo Rajasthan में होयो और किन किन के द्वारा ये लोकगीत गाए गए, तो ये कब करेंगे? कल रात को आठ बजे। आज रात को नौ बजे टेस्ट में आ रहे हो। टेस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। कोड क्या लगाना है? एम आर पी टेन, ठीक है। और आपको बता देती हूँ हमारे जो जो कोर्सेज आप अनअकैडमी प्लस पे जुड़ के ज्वाइन कर सकते हो और अपनी तैयारी में क्या लगा सकते हो भाई, मस्त वाले चार चांद, मस्त वाले चार चांद लगा सकते हो। देखो मैं दिखा रही हूँ आपको, एक सेकेंड रुकना, हाँ ठीक है। तो प्लस को ज्वाइन करो। कौन कौन से कोर्सेज चल रहे हैं आपकी सबसे बड़ी जो आजकल की डिमांड है, COLLEGE LECTURER, आठ फरवरी से बैच कोर्स शुरू हो रहा है, एम आर पी टेन कोड लगाना, दस परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा आर ए एस के बैचेज हैं, ठीक है, ये रहे R A S English medium, Aspire R A S Hindi medium, REET के बैचेज हैं। तो इन सारे कोर्सेज को आप बिंदास ज्वाइन करो। इसके लिए आप क्या करोगे, RAS वाले बच्चे दो साल का सब्सक्रिप्शन लो, इंग्लिश Hindi Medium दोनों में है। COLLEGE LECTURER का मेन जो थीम रहेगा English Medium, इंग्लिश हिंदी वैसे बाइलिंगुअल दोनों में पढ़ाएंगे। REET और COLLEGE LECTURER के बच्चे तीन महीने का सब्सक्रिप्शन ले, MRP 10 बिंदास कोड लगाइए, आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। और अनअकैडमी पे हमारी कैटेगरी में किसी भी कैटेगरी में आप MRP 10 कोड लगाओगे तब भी आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, तो इसको वायरल कर दो। और पीडीएफ के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल RAS क्रैकर, उससे जुड़ जाओ। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर आप सबके सामने है, कोई बात पूछने हो पूछ सकते हो। Last but not the least, video को अभी भी लाइक करना भूल गए हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हमारा मोटिवेशन लेवल हाई रहे। और अगली वीडियो में मिलती हूँ, सबको मेरी तरफ से घनी घनी राम राम।